Friends, Google My Business account suspend हो गया है और अभी वीडियो वेरिफिकेशन करना है। चलिए थोड़ा डिटेल में बात करता हूं। आपने गूगल बिजनेस प्रोफाइल पे अकाउंट बनाए थे, अकाउंट बनाने के बाद वो अकाउंट वेरीफाई भी हो गया था। हो सकता है फोन में जो ओटीपी आता है उस ओटीपी के माध्यम से आपने वेरीफाई किया था, या फिर पोस्ट कार्ड के माध्यम से वेरीफाई किया था, या फिर किसी और जो तरीका है उसमें वेरीफाई किया था। लेकिन कुछ दिन आपका अकाउंट कंटिन्यू होने के बाद फिर से ऑटोमेटिक जो है सस्पेंड हो गया है और ये देख के आप सरप्राइज हो गए हैं और अब आपको रीवेरीफाई करना है। जब रीवेरीफाई करने का आप कोशिश कर रहे हैं उस टाइम पे आ रहा है कि वीडियो वेरीफाई करना है। अब वीडियो वेरीफाई कैसे करना है वो आपको इस वीडियो में इन डिटेल्स में बताऊंगा। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं बंसीधर, RND digital में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको प्लीज एंड तक बने रहना। एंड में अगर पसंद आए लाइक कमेंट शेयर जरूर करना और हमारे चैनल को आपने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर लेना। फ्रेंड्स, एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाह रहा हूं, आप सभी लोगों के रिक्वेस्ट के बेसिस पे हम गूगल माई बिजनेस का, गूगल बिजनेस प्रोफाइल का मास्टरी कोर्स ऑलरेडी लॉन्च कर चुके हैं, जिसका प्राइस है फोर थाउजेंड रुपीज़। लेकिन फोर थाउजेंड रुपीज़ नहीं है, अभी कुछ लोगों के लिए हमने सिर्फ फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ रखा है। वो भी फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ में आपको कंप्लीट गूगल बिजनेस प्रोफाइल का मास्टरी कोर्स मिलेगा। उसके साथ साथ वन मंथ फ्री कंसल्टिंग दे रहा हूं, वो मेरे टीम मेंबर नहीं, मैं खुद फ्री कंसल्टिंग दे रहा हूं। बहुत सारे लोग इस कोर्स को ले चुके हैं। अगर आप गूगल बिजनेस प्रोफाइल पर आप अपना मास्टरी करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन पे लिंक है हमारे कोर्स का, आप जाके कोर्स परचेज कर सकते हैं और एक महीने का फ्री कंसल्टिंग मेरा वन टू वन आपके लिए आप करवा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है, ये प्राइस बढ़ने वाला है, अभी सिर्फ फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ है। अगर आप चाहते हैं, आपको इतने सारे वीडियो मैं शेयर कर चुका हूं, अगर आपको लगता है कि मेरे कोर्स आपको हेल्प करेगा तो प्लीज़ आप डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक पे आप मेरे कोर्स को चेक करना और ये कोर्स को आप ले सकते हो। सो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं आज का। सो फ्रेंड्स, मैं आपको रियल एग्जाम्पल देना चाहता हूं। एक मेरे दोस्त, मेरे फ्रीलांसर दोस्त, ये प्रोफाइल क्रिएट किया हुआ था कुछ दिन पहले। ये प्रोफाइल, जो प्रोफाइल आपके अभी सामने है, तो ये प्रोफाइल क्रिएट किया हुआ था। और जब इस प्रोफाइल को क्रिएट किया हुआ था उस टाइम पे वेरिफिकेशन का मेथड जो है वो है फ़ोन वेरिफिकेशन। फ़ोन वेरिफिकेशन यानी आपने जो नंबर डाले हैं उस नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी आने के बाद ये वेरीफाई होता है। तो इस अकाउंट को ओटीपी डाल के वेरीफाई करवाया गया था और पहले कुछ घंटों, कुछ आवर्स जो है वो रिव्यू में गया था, उसके बाद ये अकाउंट वेरीफाई हो गया था। फिर ये अकाउंट दो तीन दिन रहा, उसके बाद ऑटोमेटिकली ऐसे दिखने लगा, your profile is not visible to customer, your profile is not visible to customer.
ऐसे दिखने लगा और मतलब आपका अकाउंट यानी टेक्निकली यहाँ पे अकाउंट सस्पेंड है और ये गेट वेरीफाई का ये यहाँ पे फिर से ऑप्शन है, मतलब ये अकाउंट अभी पब्लिक के लिए विजिबल नहीं है। और ये जो सस्पेंड हो गया या फिर मतलब ये अकाउंट जो अभी चल नहीं रहा है, इसके लिए गूगल से कोई ईमेल भी नहीं आया है, यानी आपको पता भी नहीं चलेगा। आपको लगेगा कि आप ऐसे भरोसा में बैठे होगे, आपको लगेगा कि आपका अकाउंट जो है चल रहा है, लेकिन जब लॉगिन करके फिर से चेक किया चार पाँच दिन के बाद तो ऐसा है कि प्रोफाइल तो है लेकिन ये पब्लिक के लिए विजिबल नहीं है। अब तकलीफ की बात यह है, यहाँ पे जब गेट वेरीफाई करके आगे बढ़ रहे हैं तब ये वीडियो वेरिफिकेशन का ऑप्शन आ रहा है और मोस्ट ऑफ द लोगों को वीडियो वेरिफिकेशन करते कैसे है वो नहीं मालूम है। तो मैं ये जो वीडियो वेरिफिकेशन जो है इसको मैं एग्जैक्टली यहाँ पे इस प्रोसेस को आगे बढ़ के दिखाऊंगा, लेकिन वीडियो वेरिफिकेशन के लिए मैं अगर शॉर्ट में बताऊं, आपको एक छोटा सा वीडियो शूट करना पड़ेगा और वीडियो आपको अपलोड करना पड़ेगा। सो वीडियो शूट कैसे करेंगे, उसको अपलोड कैसे करेंगे, शूट और अपलोड करते वक्त आपको क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना है वो मैं थोड़ा सा पहले डिटेल्स में बताऊंगा, उसके बाद इस प्रोसेस में चलेंगे। सो वीडियो शूट जब करेंगे आपके मोबाइल पे ही करना है, आपके मोबाइल के कैमरे से करना है। अभी मान लीजिए कि आप पीसी से लॉगिन है तो पीसी के वेबकैम से भी कर सकते हैं, लेकिन मोबाइल से ज़्यादा कन्वीनियंट है। आपके मोबाइल पे इस टाइप का आप क्रोम ब्राउज़र पे जाना है, आपको क्रोम ब्राउज़र पे जाके आपको लॉगिन कर लेना है। आपका जो गूगल माई बिजनेस के प्रोफाइल क्रोम ब्राउज़र पे जाके आप लॉगिन कर लोगे तो आपको मेरे स्क्रीन पे जैसे ही दिख रहा है ऐसे ही दिखेगा। अब थोड़ा सा डिटेल्स आपको ध्यान रखना है। अभी यहाँ पे देखिए वीडियो रिकॉर्डिंग्स का जो तरीका है ये यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है, जो मैं आपको पहले बताना चाह रहा हूँ। आपका वीडियो जो है वो एक ही शॉट में होना चाहिए, यानी आप एक ही बार में वीडियो शूट करोगे, बीच में कोई कट आप नहीं लोगे, ये पहला चीज है, इसको ध्यान रखें। दूसरा, आपका वीडियो एक से दो मिनट के अंदर होना चाहिए, मतलब पंद्रह सेकंड का नहीं होना चाहिए या फिर दो मिनट का अबव नहीं होना चाहिए, इसका ध्यान रहे, क्योंकि एकदम छोटा वीडियो बनाओगे तो उसमें सारी चीज़ें कवर नहीं होगा, बहुत बड़ा वीडियो बना दोगे तो अपलोड नहीं होगा, सपोर्ट नहीं करेगा। सो वन टू टू मिनट जो है वो गुड टाइम है, उतने ड्यूरेशन ही रखना, उससे ज़्यादा एक मिनट में अगर आप, आपका हो गया तो बहुत अच्छा, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं करना, दो मिनट के ऊपर नहीं करना। वीडियो शूटिंग करते वक्त यहाँ पे आप देख सकते हैं, मतलब मान लीजिए कि आपका वीडियो में कोई गलती हो गया, आप उस वीडियो को डिलीट भी कर सकते हैं। वीडियो शूटिंग करते वक्त आपको स्पेसिफिकली तीन चीज़ों का ध्यान रखना होगा। यहाँ पे तीन चीज़ जो दिया है, इस तीन चीज़ों का ध्यान रखना होगा। यहाँ पे एक तकलीफ वाले पार्ट है, मैं आपको बता दूं, ये जो वीडियो वेरिफिकेशन है, ये वीडियो वेरिफिकेशन जो लोकेशन है या फिर ये जो बिजनेस है, उस बिजनेस को के जो ऑनर है या फिर उनके टीम मेंबर जो है उनको करना पड़ेगा। अगर मान लीजिए कि डिजिटल मार्केटर या फ्रीलांसर किसी क्लाइंट के लिए कर रहे हैं और वो क्लाइंट के लोकेशन में अवेलेबल है तब जाके कर पाएगा। अगर मान लीजिए कि कोई फ्रीलांसर है, एग्जाम्पल कोई फ्रीलांसर एक बैठा है कलकत्ता में, लेकिन उसका क्लाइंट है मुंबई में या फिर दुबई में, वीडियो वेरिफिकेशन का ऑप्शन एनेबल हुआ है, ऐसे केस में वो फ्रीलांसर या डिजिटल मार्केटर क्लाइंट के लिए वीडियो वेरीफाई नहीं कर पाएगा। ऐसे केस में उस क्लाइंट को खुद को वीडियो वेरिफिकेशन करना पड़ेगा, क्योंकि उसको उसके लोकेशन पे करना पड़ेगा। मतलब अगर फ्रीलांसर कलकत्ता में बैठा है वो आपके लिए मुंबई या दुबई ट्रैवल नहीं करेगा, सो ये आपको करना पड़ेगा। सो इसके लिए आप डिजिटल मार्केटर हो या आपका खुद का बिजनेस हो, ये प्लीज ध्यान रखना, क्योंकि ये आपके लिए है, फ्रीलांसर के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं है, क्योंकि आप अगर फ्रीलांसर को दिए हो और आपके लोकेशन तक ट्रैवल नहीं कर पाएगा, आपको ही करना पड़ेगा। सो वीडियो अपलोड करते वक्त तीन चीज़ का खास ध्यान रखना है। पहला चीज़ है योर करंट लोकेशन। यहाँ पे गूगल बता रहा है कि to show your Google map location capture outside signs, मतलब सबसे पहले आपका वीडियो शूटिंग जो है आपके मोबाइल में आपको आउटसाइड से करना पड़ेगा, जो आपके लोकेशन है लोकेशन के बाहर वाले हिस्से से करना पड़ेगा, यानी रोड पे करना पड़ेगा। पहले आप रोड आपको दिखाना पड़ेगा, जहां पे आपका बिजनेस है उसके बाजू में जो भी रोड होगा, गली होगा, वो रोड आपको दिखाना होगा। रोड के साथ साथ आपके बिजनेस के नियर बाय जो भी ऑफिसेस होंगे, दुकानें होंगे, उनके बोर्ड्स वगैरह दिखाने पड़ेंगे, तो गूगल को समझ में आ जाएगा हाँ ये रियल लोकेशन है, दूसरे बिजनेस वगैरह उसका एड्रेस वगैरह है। तो आपको यहाँ पे देखिए गूगल ने क्लियरली मेंशन किया है आपका जो लोकेशन है उसी लोकेशन पे जाना होगा। अब ये लोकेशन हो सकता है आपके बिजनेस सर्विस बेस्ड बिजनेस हो, आप कहीं पे जाके सर्विस देते हो, ऐसे केस में भी आपको आपके लोकेशन पे होना होगा। आप घर से कर रहे हो तो घर के लोकेशन भी आप ले सकते हो। आप देखिए कैप्चर आउटसाइड साइन लिखा हुआ है और स्ट्रीट जो है जिसमें इंक्लूड स्ट्रीट नेम वगैरह होगा, near by businesses around you, ये आपको दिखाना पड़ेगा। यानी जो पहला वीडियो का जो पहला पार्ट है, तीन पार्ट में से एक बार आप शूट करोगे उसको आप तीन पार्ट पे डिवाइड डिवाइड करना। पहला पार्ट पे आपको आपका आउटसाइड, स्ट्रीट, रोड और नियर बाई बिजनेसेस जो भी होगा उनका बैनर होर्डिंग्स जो होगा आपको दिखाना होगा। आपको समझ में आया? वीडियो का ड्यूरेशन एक से दो मिनट के अंदर होना चाहिए। वीडियो तीन पार्ट में होगा। पहला पार्ट आपको आउटसाइड का शूट करना है। आउटसाइड में पहले आपको बाहर का रोड दिखाना होगा, उसके बाद आपको जो आपका नियर बाई बिजनेसेस है या नियर बाई होर्डिंग्स है या दूसरे कंपनियों का बोर्ड वगैरह है वो आपको दिखाना होगा। इतने में आपका पहला पार्ट कंप्लीट हुआ। उसके बाद आपका वीडियो का सेकंड पार्ट आता है। इस सेकंड पार्ट पे जो है यहाँ पे आप देखिए, पहले मैं पढ़ के दिखाता हूँ। To show that your business is at this location and capture your operations. Example include stock of sale, branded equipment, marketing material, tool, ये सब चीज़ें। मतलब आपको सेकंड में आपको आपका बिजनेस का इक्विपमेंट्स दिखाना पड़ेगा। जैसे एग्जाम्पल आप मान लीजिए कि कोई प्रोडक्ट बेस्ड बिजनेस है, आपका कोई माल पड़ा है जो डिस्पैच होना है उसको आप दिखा सकते हैं। अगर मान लीजिए कि आपका बिजनेस जो है टैक्सी वगैरह का बिजनेस है, <coughs> टूर एंड ट्रैवल्स वगैरह का बिजनेस है, आपका गाड़ी खड़ा है और उसमें आपका ब्रांड नेम वगैरह लिखा हुआ है वो दिखा सकते हैं। मतलब आपका कोई इक्विपमेंट्स है तो वो इक्विपमेंट्स वगैरह आप दिखा सकते हैं, या फिर आपका बिजनेस के रिलेटेड कोई मटेरियल्स वगैरह है वो आप दिखा सकते हैं उस वीडियो में। यानी उस वीडियो से गूगल को ये प्रूफ चाहिए कि आपका बिजनेस एक्चुअल में है। एग्जाम्पल आप ऐसी सर्विसिंग देते हैं और लोगों के घर में सर्विस देते हैं जाके, तो वहां पे आपका ऐसी सर्विसिंग रिपेयरिंग का इक्विपमेंट्स तो होगा। टूर एंड ट्रैवल बिजनेस हो गया तो आपका गाड़ी होगा, सो उसका आप दिखा सकते हैं। अगर आप मेहंदी आर्टिस्ट है, मेकअप आर्टिस्ट है, दूसरे के घर पे जाके देते हैं आप सर्विस, आपका मेकअप आर्टिस्ट का बॉक्स, मेहंदी आर्टिस्ट का बॉक्स, आपका इक्विपमेंट्स, वो सारी चीज़ें आप दिखा सकते हैं। यानी आपके बिजनेसेस के रिलेटेड जो सारे इक्विपमेंट्स है, प्रोडक्ट्स हो या सर्विसेज हो, अगर आप सर्विस बेस्ड बिजनेस पे हो तो आपका विजिटिंग कार्ड दिखा सकते हो, आपका लेटर हेड दिखा सकते हो, आपके एनवेलप्स दिखा सकते हो, आपके कंप्यूटर वगैरह जहाँ पे बैठ कर आप काम करते हो वो सारी चीज़ें आप दिखा सकते हो। तो ये बिजनेस इक्विपमेंट्स का मतलब ये है, ये आपका वीडियो का सेकेंड पार्ट पे होना चाहिए। एग्जाम्पल, पहला थर्टी सेकेंड आपने बाहर का लोकेशन वगैरह का आपने दिखाया, दूसरे थर्टी सेकेंड्स जो है आपने आपका बिजनेस इक्विपमेंट्स का दिखाया। ये मैंने आपको एग्जाम्पल देके बताया। उसके बाद तीसरा पार्ट जो है वीडियो का वो है प्रूफ ऑफ मैनेजमेंट। ये प्रूफ ऑफ मैनेजमेंट में ऐसा है कि आप अगर आप इसको पढ़िए, to show that you are authorise to represent your business, capture your access to employees only items और areas. Example including a cash register, kitchen, store room, non sensitive business document. You can also use your keys to open your facilities. तो इसका मतलब समझिए, आपको प्रूफ ऑफ मैनेजमेंट दिखाना है। ये प्रूफ ऑफ मैनेजमेंट में सबसे बेहतरीन चीज है, आप आपका ऑफिस, आपका गोडाउन, आपका दुकान का चाबी आपको खोल के दिखाना है। आपको चाबी ऐसे लेके आपके ऑफिस, गोडाउन, दुकान जो भी है, घर से ऑपरेट करते हो तो घर से, तो आपको खोल के दिखाना है। दिखाने के बाद आप कुछ चीज़ दिखा सकते हो, जैसे इसने दिखाया, आपका मान लीजिए कि कोई रजिस्टर्ड है बिजनेस के रिलेटेड, कोई किचन है, कोई स्टोरेज है या रूम है, तो इस टाइप का आइटम आप दिखा सकते हो। अगर मान लीजिए कि मैं घर से काम कर रहा हूँ तो मेरा घर का जो दरवाज़ा है वो खोलूंगा और ऐसे हो सके तो घर का जो बोर्ड, दरवाज़ा में छोटा सा बोर्ड लगा दूंगा, प्रिंटिंग निकाल के, प्रिंट निकाल के लगा दूंगा, और फिर मेरे पीसी में जहाँ पे बैठ के काम कर रहा हूँ, मेरे कुछ अगर मेरे बुक्स होंगे इस टाइप की चीज़ें मैं यहाँ पे दिखा सकता हूँ। तो यहाँ पे आपको मैंने बताया कि वीडियो वेरीफाई में आपको जो वीडियो बनाना होगा, इस तीन चीज़ के बेसिस पे आपको वीडियो बनाने होंगे। इसका प्लीज़ खास ध्यान रखें। अभी मैं जो स्क्रीन में दिखा रहा हूँ, हो सके तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट, और इसको अच्छे से एक बार गो थ्रू करना, उसके बाद वीडियो आपको रिकॉर्ड करना है। अब चलिए प्रोसीजर पे, ये मैंने आपको बताया, समझाया कैसे करना है। अब चलते हैं प्रोसीजर पे। अब देखिए इस टाइप का आपको दिख रहा होगा। अब यहाँ पे गेट वेरीफाइड करना है। अब गेट वेरीफाइड करने के बाद आपको यहाँ पे करना होगा गेट वेरीफाई पे क्लिक। जैसे ही गेट वेरीफाई पे आप क्लिक करेंगे, एक न्यू पेज ओपन हो गया। आप यहाँ देख सकते हैं एक न्यू पेज ओपन हो गया। चलिए न्यू पेज में आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे एक न्यू पेज ओपन हो गया, जहाँ लिखा हुआ आ रहा है please enter your postal address to verify. So यहाँ पे देखिए ये पोस्टल एड्रेस यहाँ पे मांग रहा है। तो पोस्टल एड्रेस में आपका आपका कंट्री डेफिनेटली आपका, यहाँ पे मैं इंडिया से हूँ तो ऑटो पिक किया, आपका आपका कंट्री ऑटोमेटिक पिक करेगा। अगर नहीं पिक किया तो आपको कंट्री सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको ये सारी डिटेल भरना है, जैसे स्ट्रीट एड्रेस, टाउन या सिटी, पिन कोड, स्टेट, ये आपको डालना है। अभी मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। एग्जाम्पल ये हमारे स्ट्रीट एड्रेस है, ये मैंने पहले से ही रखा है, तो यहाँ पे कॉपी कर देता हूँ, स्ट्रीट एड्रेस को कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। और उसके बाद टाउन एंड सिटी, इसको भी मैंने कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। आपका जो भी टाउन एंड सिटी है वो आपको डालना है। देखिए कॉपी पेस्ट, तो यहाँ पे टाउन एंड सिटी को मैंने कॉपी कर दिया और पिन कोड अपने को डालना है। उसके बाद पिन कोड एकदम सही तरीके से डालना है, गलत नहीं डालना है। नहीं मालूम है पिन कोड तो एक बार पिन कोड आप निकाल लीजिए। सो पिन कोड अपने को पिन कोड डालना है। उसके बाद स्टेट डालना है। यहाँ पे ये जो है गुजरात में है तो ये गुजरात ले लेते हैं। आपका यहाँ पे देखिए कंट्री आ गया, स्ट्रीट एड्रेस हो गया। अभी मान लीजिए कि आपका एड्रेस थोड़ा बड़ा है, आपको दो लाइन ऐड करना है तो प्लस यहाँ पे आप आ, क्लिक कर सकते हो, प्लस ऐड एड्रेस लाइन करके, तो और एक लाइन ऐड हो जाएगा। उसके बाद टाउन या सिटी आपका जो है आप ले सकते हो, पिन कोड डाल सकते हो, स्टेट डाल दिया। उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। देखिए मैंने नेक्स्ट किया। अभी जैसे नेक्स्ट किया, यहाँ पे देखिए ये पहले बता रहा है select a way to get verified, मतलब ये बता रहा है कि आप सिलेक्ट करिए कौन से तरीके में आपको वेरीफाई करना है। यहाँ पे गूगल को मैं आपको बोलना चाहूँगा, ये गूगल का गलती है। यहाँ पे एक, एक ये तो सिर्फ एंड सिर्फ बिजनेस वीडियो का ही वेरिफिकेशन ऑप्शन दे रहा है, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है कि सिलेक्ट ए वे, मतलब आपको सिलेक्ट करना है कौन से वे में आप वेरीफाई करवाना चाहते हो। भाई गूगल भाई साहब ये गलत है, मतलब आपको यहाँ मल्टीपल ऑप्शन देना चाहिए। आप यहाँ पे वीडियो का ही ऑप्शन दे रहे हो और आप हमें बोल रहे हो कि सिलेक्ट ए वे, भाई सिलेक्ट कैसे करेंगे, आप तो एक ही दिए हो, है ना। देखिए ये एक ही दिया है। मोर ऑप्शन पे जाएंगे, देखिए मोर ऑप्शन पे कुछ नहीं है, वेरीफाई लेटर है और कॉन्टैक्ट सपोर्ट है, तो कुछ मत करना, कॉन्टैक्ट सपोर्ट मत करना या वेरीफाई लेटर पे क्लिक मत करना। यहाँ पे जो है बिजनेस वीडियो ऑटोमेटिक सिलेक्ट है, आपको वही रखना है।
और इसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट करोगे, यहाँ पे देखिए मैंने अभी आपको जो यहाँ पे जो पूरा आपको जो राम कहानी आपको जो समझाया, आपको जो चीज़ें ये समझाया, वही चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे वही चीज़ दिया हुआ है। देखिए मैंने जो आपको समझाया दिखा हुआ है, record your businesses details, capture all three requirements, जो मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूँ, कंटिन्यूस इन वन रिकॉर्डिंग, आपको एक ही रिकॉर्डिंग में वो तीन आपको समझाना होगा, रिकॉर्ड करना होगा। यहाँ पे देखिए कि पहले में क्या, दूसरे में क्या और तीसरे में क्या, यानी वीडियो को तीन पार्ट में डिवाइड करोगे, पहले पार्ट में, दूसरे पार्ट में और तीसरे पार्ट में। तो ये चीज़ जो है मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ, आप थोड़ा पढ़ लेना इसको। उसके बाद यहाँ पे चेंज ऑप्शन लिखा हुआ है, चेंज ऑप्शन मत करना, कुछ नहीं आ रहा है। उसके बाद आपको सीधा सीधा जो है ये आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट कर दिया, देखिए नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे क्या ऑप्शन आ रहा है कि स्टार्ट रिकॉर्डिंग करके, यहाँ पे अगेन चेंज ऑप्शन लिखा हुआ आ रहा है। चेंज ऑप्शन करेंगे तो कुछ नहीं होगा, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए चेंज ऑप्शन करूंगा तो यहाँ पे आप देखेंगे, देखिए कुछ नहीं हो रहा है, उसी वहाँ पे ही फिर से लेकर आ रहा है। तो आपको चेंज ऑप्शन नहीं करना है। आपको लग रहा होगा कि थोड़ा डिफिकल्ट है, चेंज ऑप्शन नहीं कर देता हूँ, ऐसे वही वहाँ पे लेकर आ रहा है। इसको मैं गूगल का बॉक्स ही मानूंगा, ठीक है। सिंपल नेक्स्ट करते हैं, उसके बाद नेक्स्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए स्टार्ट रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है। यहाँ पे गूगल एक आपको इंपॉर्टेंट चीज बता रहा है कि tips for getting started. Tips for getting started मतलब यहाँ पे ये बता रहा है पहले से आप प्लान कर लेना कि जो तीन टाइप के आप शूट करोगे वो तीन टाइप का शूट आपके पास रेडी होना चाहिए। देखिए ये बता दे रहा है make sure all your capture all requirements, all three requirements in one continuous recording, मैं बता दिया। Take your time, most successful video are one to two minutes, ये बता दिया। Video longer five minutes won't be accepted, पाँच मिनट से ज़्यादा लंबा होगा तो एक्सेप्ट नहीं होगा। स्टार्ट आउटसाइड मतलब आपको स्टार्ट करना है आपका आउटसाइड से, ये सारे मैंने एक्सप्लेन कर दिया। अभी अवॉइड कैप्चरिंग फेस और सेंसिटिव डॉक्यूमेंट्स, यहाँ पे गूगल आपको मतलब वार्न कर रहा है किसी का फेस या सेंसिटिव डॉक्यूमेंट्स को कैप्चर मत करना। उसके बाद यहाँ पे देखिए स्टार्ट रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है। जैसे ही स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे आप क्लिक करोगे यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टार्ट रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आ गया। यहाँ पे मैं पीसी से कर रहा हूँ, इसके लिए यहाँ पे स्कैन this QR code ये लिखा हुआ आ रहा है, scan this QR code to open the link on your mobile device, मतलब ये मैं पीसी में कर रहा हूँ, इसके लिए ये स्कैन this ये ऑप्शन आ रहा है। अगर आप मोबाइल से करोगे, क्रोम ब्राउजर ओपन करके इसको फॉलो करोगे तो यहाँ पे आपका कैमरा ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा और आपको शूट कर लेना है और शूट करके जो है आपको अपलोड कर देना है।
सो फ्रेंड्स, इस तरीके से अगर आपका वीडियो वेरिफिकेशन एनेबल हुआ है, आपको इस तरीके से आपको करना है। मैं उम्मीद करता हूं आपको ये समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर जरूर करना। जैसे मैं शुरू में बताया था, हम गूगल बिजनेस प्रोफाइल का कोर्स लॉन्च कर चुके हैं। अगर आपको लगता है कि आप मेरा गूगल बिजनेस मास्टरी ले सकते हैं, अभी सिर्फ फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का है, आप फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ दे के मेरा पर्सनल कंसल्टिंग ले सकते हो one to one for one month और ये कोर्स के साथ भी। सो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much, thank you for watching, have a good day.